चलि हमारे समवाद आता प्रशांत गजबिये जगदलपुर से लाइव जुड़ गए हैं उनसे मौसम का अपडेट ले रेते हैं प्रशांत जाना चाहेंगे जगदलपुर में मौसम किस तरह से है क्या बारिश का दौर लगातार जारी है या फिर अभी राहत नहीं मिल पाई हो रही है उसने लिफ जुड़ ने की वज़े से जो खेटी किसानी करने वाले लोग है किसान है वहां पर बारिश नहीं नहीं हो पारी उस से जो है अब लोग परेशान हो रहे हैं और आमोवान बस्तर में इस दौरान जो है जुलाई के इस समय तक तक काफी बारिश हुआ करती थी नदी नाले उफान पर हुआ करते थे खेतों में पाडी जो है लबाला भरा हुआ रहता था लेकिन इस बार ये मौसम में बदलाव आया है और इस बार जो है बारिश ऑस्तन जो है लगबंग पचालिस ते पैसालिस प्रदिश्ट जो है उस्तन कम बारिश हुई है इस जो है ये कर चिंदा का विशह लेकिन ये अंदाजा लगाया जा रहा है कि आने वाले समय में जो है बारिश जो है गिरेगी लेकिन इस समय जो है बारिश गिरने से जो खिसान जो होते थे जो खेपी करते थे उनकी पसल जो है काफी अच्छी होती थी लेकिन समय के बाद अगर बारिश गिरेगी तो कहीं बिल्कुल एक तरह जिकाए प्रशान्त की जगदलपूर में अभी बारिश का दौर जारी नहीं हुआ है और उतनी बारिश नहीं हुई है जितनी आनुमानित थी लेकिन कहीना कहीन मौसम में बदलाव लगातार होता है और जो सिस्टम है उसमें भी बदलाव देखने को मिलता है कहीना कहीं उमीद जताई जा सकती है कि जगदलपूर में भी अच्छी बारिश देखने को मिलेगी तो मध्यप्रदेश में भारी से बहुत भारी बारिश की संभावना जताई गई है कई ऐसे जिले हैं जहां पर एलर्ट भी जारी हुआ है और देश भर के मौसम के हाल अ प्रशांत ने बताया कि जगदलपूर के अगर बात की जाए वहां अभी बारिश उतनी नहीं हुई है जितनी अनुमानित होती है एवरेज बारिश वहां पर अभी नहीं हुई है और लोगों में भी यही लोग भी उमीद जता रहे हैं कि जल से जल बारिश हो और उन्ही र